नमस्कार, VIVO PRO KABADDI LEAGUE में आज दो मुकाबले खेले गए। पहला मुकाबला जो था वो पुनेरी पलटन का मुकाबला पिंक पैंथर के साथ था, जयपुर पिंक पैंथर के साथ। तो आज इस मुकाबले में पुनेरी पलटन ने जयपुर पिंक पैंथर्स को 32 पॉइंट के मुकाबले 24 पॉइंट से पराजित कर दिया। जो दूसरा मुकाबला आज था वो था Haryana Steelers versus Telugu Titans का, और इस मैच में हरियाणा स्टीलर्स ने तेलुगु टाइटंस को 43 पॉइंट के मुकाबले 24 पॉइंट से पराजित कर दिया। कल दो मुकाबले होने हैं, साढ़े सात बजे और साढ़े आठ बजे रात को। तो पहला मुकाबला गुजरात जायंट्स का यू मुंबा के साथ होगा और दबंग दिल्ली का बंगाल वॉरियर्स के साथ होगा। अब देखते हैं POINTS TABLE की क्या स्थिति है। POINTS TABLE की बात करें तो पिंक पैंथर्स लीड कर रहा है 26 पॉइंट के साथ, लेकिन आज वो अपना मुकाबला जो है वो हार गए हैं। सात में से पाँच जीत, दो हार, टोटल छब्बीस अंक है। लेकिन आप देख सकते हैं उनका अंक अंतर जो है वो चौवन का हो गया। दबंग दिल्ली का भी चौवन का अंक अंतर है और 26 पॉइंट है उनके भी, लेकिन दबंग दिल्ली ने एक मैच कम खेला है। छह मैच में से पाँच जीत एक हार है उनके पास। तीसरे स्थान पे बेंगलुरु बुल्स की टीम है, सात मैच चार जीत दो हार एक ड्रॉ, चौबीस पॉइंट। पुनेरी पलटन का भी यही स्कोर है, सात मैच में चार जीत दो हार एक ड्रॉ, चौबीस पॉइंट। अंक अंतर से बेंगलुरु बुल्स जो है वो तीसरे स्थान पर है, पुनेरी पलटन चौथे स्थान पर है। गुजरात जायंट्स की टीम जो है वो पांचवें स्थान पर है, छह मैच में तीन जीत दो हार एक ड्रॉ, उन्नीस पॉइंट। यूपी योद्धा छठे स्थान पर, छह मैच में तीन जीत तीन हार अठारह अंक। बंगाल वॉरियर्स सातवें स्थान पर, छह मैच में तीन जीत तीन हार सोलह अंक। यू मुंबा के भी तीन मैच में जीत है, तीन में हार है, सोलह अंक है, लेकिन उनका अंक अंतर जो है वो माइनस ग्यारह का है। हरियाणा स्टीलर्स की टीम छह मैच में दो जीती है, चार हार चुकी है, तेरह अंक है कुल और माइनस सात का अंक अंतर। दसवें स्थान पे पटना पायरेट्स हैं, सात मैच में एक जीत चार हार दो ड्रॉ, तेरह अंक। तमिल थलाइवास छह मैच में एक जीत चार हार और दस अंक। और तेलुगु टाइटंस अंतिम स्थान पर है, छह मैच में एक जीत पांच हार, टोटल सात अंक। धन्यवाद।